सूरे देव को जल चड़ाते समय भूल से भी ना करे ये गलती वरना जीवन भर रहेंगे गरीब इसके साथ हम जानेंगे कि महिलाओं को किस दिन सूरे देव को जल नहीं चड़ाना चाहिए वरना आपके घर में आती है भयंकर गरीबी तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तो सची श्रद्ध से कमेंट बोक्स में हर हर महादेव लिखना बिलकुल भी न भूलें दोस्तो सूरे देव को जल चड़ाते समय भूल से भी ना करें ये गल्तियां सनातन धर्म में सूरे को जल देने की परंपरा है वैदिक काल से चली आ रही ये परंपरा आज भी निभाई जाती है सूरे की पूजा भगवान राम प्रती एक दिन क्रिया करते थे शास्तरों में भी कहा गया है कि हर दिन सूरे को जल दरूर चड़ाना चाहिए सूरे को प्रत्यक्ष देवता माना जाता है क्योंकि हर दिन इनके दर्शन प्राप्थ होते हैं बहुत से लोग इस नियम का पालन भी करते हैं पुरानों के अनुसार भी कहा जाता है कि संसार के समस्त मानव को स्नान करने के पश्चात सूर्य को आवश्य जल चढ़ाना चाहिए तामबे के लोटे से जल चढ़ाना बहुत ही अच्छा माना जाता है जल के साथ अक्षत एवं फूल मिश्रित कर सूर्य देव को जल चढ़ाने से सूर्य देव बहुत ही जल्दी प्रस्न होते हैं जल को चढ़ाते समय सूर्य देव के मंत्र का उचारन भी कर लेना चाहिए इस से मन में सकारात्मक उर्जा प्रवेश करती है जिन लोगों का स्वास्थे अगर खराब होता है यदि वो लोग हर सुभे स्नान करने के उपरांद सूर्य देव को जल चढ़ातने हैं तो उनको मंदित जितनी भी समस्या होती है उन सभी का निवारन प्राप्त हो सकता है बहुत से लोगों की कुणली में सूर्य की दशा ठीक नहीं होती इन लोगों को अवश्य ही रोजाना स्नान करने के पश्चात सूर्य देव को जल अवश्य ही चढ़ाना चाहिए इस से उनके घर मे जो भी खराबी है उसमें सुधार आ सकता है लेकिन कई बार ऐसा होता है कि नियमित तोर से जल चड़ाने के बावजूद भी अपेक्षित परिनाम हासिल नहीं हो पाते ऐसे हालातों में इन उपायों से विश्वास उठने लगता है जो कि किसी भी रूप से सही नहीं है हो सकत बढ़ने से पहले आप से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को एक लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न बूलें पहली बात पूर्व की और करें मुख सूर्य देव को हमेशा पूर्व की और मुख करके जल चड़ाना चाहिए ह हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि आप जहां से भी जल चड़ा रहे हैं उस थान से सूर्य देव को देने वाले अर्ग का जल आपके पैर में कभी भी नहीं गिरना चाहिए अगर जल चड़ाते वक्त आपके पैर में वो जल गिरता है तो ये अच्छी बात नहीं है क्योंक स्नान किये ना चड़ाएं जल भूल से भी ये गलती ना करें किस नान किये बिना सूर्य देव को जल चड़ा दिया सूर्य देव को स्वचता बेहत पसंद है ऐसे में यदि आप बिना स्नान किये उन्हें जल चड़ाएंगे तो वो आप से रूट जाएंगे और आप जिस का सूर्य देव को जल बिलकुल भी ना अर्पित करें इसके अलावा स्टील, पीतल, कांच, इत्यादी पात्र का भी प्रयोग ना करें सूर्य देव को जल चड़ाने के लिए हमेशा तामर पात्र का उपयोग करना चाहिए इसके पीछे वैग्यानिक कारण भी है और वो कुछ इ पहरीली गैसिस निकलती हैं जो हमारी सेहत के लिए भी अच्छी नहीं होती चोथी बात भ्रह्म मुरत में ही अर्पित करें जल कोशिश करें कि भ्रह्म मुरत में ही आप सूर्य देव को जल अर्पित करें भ्रह्म मुरत का समय अर्थार्थ सुबह के तीन से पांच बजे का सूर्य देव को जल अर्पित करने के लिए सबसे अच्छा समय माना जाता है जल चढ़ाने से पूर्व आपकी नियमित क्रिया कलाप भी पूर्ण हो जानी चाहिए आप स्वच वस्त्र पहन कर सूर्य को अर्ग दें ऐसा करने से नो ग्रह अर्थार्थ नो ग्रहों की क्रिपा जल चढ़ाने वाले व्यक्ति के उपर सदयव बनी रहती है पांचवी बात अक्षत एवं फूल आवश्य हो सूर्य देव को जल चढ़ाते समय जल में अक्षत रोली फूल आवश्य होना चाहिए अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो अक्षत से काम चला सकते हैं बस खा की गिरती हुई धारा से सूर्य देव को देखना चाहिए कहा जाता ही कि ऐसा करने से व्यक्ति के उपर सूर्य देव की क्रिपा बनी रहती है एवं व्यक्ति के मन में सकारात्मक उर्जा भी प्रवेश करती है सातवी बात चपल ना पहने भूल से भी आपके पैर में चपल नहीं होनी चाहिए यदि आप सूरयदेव को चपल पहन कर जल अरपन करते हैं तो वो आपसे रूट जाते हैं और आपके जीवन के सभी काम रुख जाएंगे और आप जीवन में कभी आगे नहीं भड़ पाओगे इसलिए हमेशा सूरयदेव को नंगे पैर रहकर ही जल अरप अवश्य ही हर वक्ती को सूरे देव को जल अर्पिन करना ही चाहिए इससे यदि आपकी कुंडली में किसी भी प्रकार का कोई सूरे से संबंदित दोश है तो वो दोश गुन में परिवर्टित हो जाएगा साधा भोजल ले यदि आप सूरे देव को हर दिन जल चढ़ाते हैं तो इस बात का अवश्य ध्यान रखें कि आप रविवार के दिन मासा हार का सेवन ना करें लाल रंकी सबजी मसूर की दाल ना खाएं यदि आप रविवार के दिन मिष्ठान ग्रहन करते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है रविवार के दिन लाल कपड़े भूल से भी ना पहने दोस्तों शनिवार को पीपल के पेड़ की पूजा करने से और दीपक जलाने से शनी देव प्रस्न होते हैं लेकिन रविवार को भी शाम में पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाने से फाइदा मिलता है इससे नोकरी पेशा लोगों का पद और प्रगती भड़ती है इसके अलावा पीपल के नीचे चोमुखी दीपक जलाने से ओफिस में आपकी स्तीथी अच्छी होती है, घर में धन और यश बना रहता है, रविवार की रात को एक गिलास दूद भर कर अपने सिरहाने रखे, सोमवार को सूरे उदे से पहले उठे, सनान कर उस दूद को बब ऐसी महिलाएं बताई गई हैं, जिन्हें सूरे देव को जल अर्पित करना नहीं चाहिए, वरना भयंकर पाप लगता है, तो आईए जानते हैं सूरे देव को जल किन महिलाओं को नहीं चड़ाना चाहिए, नमबर एक, सबसे जादा जो महिलाएं सवाल पूछती हैं, वो य इसलिए मासिक धर्म के दोरान कुछ काम नहीं करने चाहिए, जैसे आचार को हाथ नहीं लगाना चाहिए, वो खराब हो जाता है, मंदिर नहीं जाना चाहिए, चुराहे पर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि इससे बुरी नजर लग सकती है, ऐसे ही पोधों में पानी भी नही इसलिए आपको मासिग धर्म के दोरान सूर्य देव को जल नहीं चड़ाना चाहिए मासिग धर्म के चोथे दिन सनानक आदी करने के बाद भी कोई धार्मिक कार्य कार्य नहीं कर सकते हैं दोस्तो नमबर दो शादी शुदा महिलाएं जी हाँ, दोस्तो ऐसी सुहागन महिलाएं जिन्होंने अगर किसी हिंदू रीती रिवाज के साथ साथ फेरे नहीं लिये हैं तो आप इस अवस्था में सूर्य देव की आराधरा नहीं कर सकती हैं, ऐसे में आप दूर रहें, बगेर साथ फेरे लिए कोई भी महिला सूर्य साथ फेरे लेने के बाद आप किसी भी धार्मिक कारह में शामिल हो सकती हैं, और अगर आप शास्त्रों के विरुद ऐसा करते हैं तो आप पाप के भागिदार बन सकते हैं, सूर्य देव आपसे नाराज हो सकते हैं, दोस्तो भले ही कुवारी करन्या सूर्य पूजा कर सकती जल अर्पित भी कर सकती है, लेकिन यहां हम भात कर रहे हैं शादी शुदा महिलाओं की, अगर आपने हिंदू रीती रिवाजों के साथ फेरे नहीं लिये हैं, तो कोई भी विवाहित स्त्री सूर्य देव को जल अर्पित नहीं कर सकती, दोस्तो यह वीडियो आपको कैसा अगर अच्छा लगा हो तो इसे एक लाइक कर दे और आगे भी ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जल्द मुलाकात होगी अगली वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद